नमस्कार, मैं हूं अंशिता। भाजपा सरकार अब छोरियों की छाती नापेगी। जी हां, छाती नापकर मिलेगी बेटियों को हरियाणा के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में नौकरी। हरियाणा की सरकार ने बाकायदा इसके लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है कि लड़कियों की छाती का कितना नाप होना चाहिए। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है ना, लेकिन हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से महिला कैंडिडेट के पीएमटी यानी कि फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए जो आदेश जारी हुआ है, इसमें यही लिखा है। इसके जारी होते ही विवाद शुरू हो गया है। कांग्रेस ने तो खट्टर सरकार के खिलाफ मोर्चा ही खोल दिया है। पार्टी ने आरोप लगाया है कि हरियाणा की खट्टर सरकार ने तुगलकी फरमान जारी किया है। सरकार के आदेश में ऐसा क्या लिखा है जिससे विवाद गहरा गया है, इस पर आगे चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि कांग्रेस ने क्या कहा है। तो हरियाणा सरकार को घेरने के लिए मुद्दों की तलाश में रहने वाली कांग्रेस के हाथ एक बहुत बड़ा मुद्दा लग गया है, क्योंकि ये तो सीधा महिलाओं के सम्मान से जुड़ा हुआ है। ऐसे में राज्यसभा सांसद और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रणदीप सुरजेवाला ने एक बार फिर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पर जोरदार निशाना साधा। सुरजेवाला ने ट्वीट कर लिखा कि खट्टर सरकार का नया तुगलकी फरमान, अब फॉरेस्ट रेंजर व डिप्टी फॉरेस्ट रेंजर की भर्ती के लिए हरियाणा की बेटियों की छातियां मापेंगे। सुरजेवाला ने सरकार के इस आदेश के खिलाफ जमकर अपना गुस्सा जाहिर किया और एक लंबा चौड़ा पोस्ट साझा किया। उन्होंने ट्वीट में आगे लिखा कि सरकार ने 7 जुलाई 2023 को बाकायदा नोटिस जारी कर कहा कि इन दोनों पोस्ट के लिए उम्मीदवार युवतियों, महिलाओं का अनएक्सपेंडेड चेस्ट 74 सेंटीमीटर व एक्सपेंडेड चेस्ट 79 सेंटीमीटर होना चाहिए। अनएक्सपेंडेड का मतलब बिना फुलाए हुए और एक्सपेंडेड का मतलब फूलने के बाद। आमतौर पर यह सैनिक सेवाओं में पुरुषों पर लागू होने वाली शर्त है। किसी भी राज्य में महिलाओं को छाती नापकर नौकरी नहीं दी जाती। यहां तक कि केंद्रीय बलों में भी महिलाओं की छाती नहीं नापी जाती। लेकिन हरियाणा की बीजेपी सरकार ने इसे अमल में लाने का ऐलान कर डाला है। सुरजेवाला ने अपने ट्वीट में सरकार से सवाल भी किया कि क्या खट्टर दुष्यंत चौटाला जानते नहीं हैं कि हरियाणा में महिला पुलिस कांस्टेबल व महिला एसआई पुलिस की भर्ती में भी उम्मीदवार युवतियों की छाती नहीं नापी जाती? क्या खट्टर और दुष्यंत चौटाला जानते नहीं हैं कि सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन में भी महिलाओं की छाती मापने का कोई मापदंड नहीं? फिर हरियाणा की बेटियों को अपमानित करने के लिए फॉरेस्ट रेंजर व डिप्टी रेंजर की भर्ती में ये क्रूरतापूर्ण, बचकाना व बेवकूफाना शर्त क्यों? अपने ट्वीट में सुरजेवाला ने सरकार से माफी की मांग की। उन्होंने लिखा कि हमारी मांग है कि खट्टर साहिब फौरन हरियाणा की बेटियों से माफी मांगे तथा ये शर्त वापस लें। सीईटी की खामियां दूर किए बगैर व रिवाइज्ड रिजल्ट निकाले बगैर व सभी सीईटी क्वालिफाइड बच्चों को मौका दिए बगैर इस पूरी प्रक्रिया को रोकना चाहिए। इसे आप हरियाणा के युवाओं की चेतावनी माने।
हरियाणा सरकार, हरियाणा की भाजपा जजपा सरकार आए दिन हरियाणा के युवक और युवतियों से जाति कर रही है और अब तो हद ही हो गई।
अब खट्टर सरकार ने नोटिस जारी किया है 7 जुलाई 2023 को कि वो हरियाणा की बेटियों की छातियां नापना चाहते हैं फॉरेस्ट रेंजर और डिप्टी फॉरेस्ट रेंजर के एग्जाम के लिए। बाकायदा नोटिस जारी करके शर्त रखी गई है कि सभी हरियाणा की युवतियों का जिन्होंने फॉरेस्ट रेंजर और डिप्टी फॉरेस्ट रेंजर के लिए अप्लाई किया है, उनकी अनएक्सपेंडेड चेस्ट चौहत्तर सेंटीमीटर और एक्सपेंडेड चेस्ट उनासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। क्या बेटियों की छातियां अब नापने का धंधा करेगी ये सरकार? क्या खट्टर साहब नहीं जानते कि हरियाणा में महिला पुलिस कांस्टेबल के लिए, हरियाणा में एसआई महिला के लिए, आ, सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन में पुलिस महिला कांस्टेबल्स के लिए कहीं छातियां नहीं मापी जाती? खट्टर साहब और दुष्यंत चौटाला की जोड़ी आए दिन नए अजीबो गरीब कानून लेकर आती है कि किस प्रकार से हरियाणा की युवतियों को, हरियाणा की बेटियों को बेइज्जत किया जाए। इससे ज्यादा बेवकूफाना, इससे ज्यादा बेटियों को बेइज्जत करने वाला, इससे ज्यादा पूरी तरह से निकम्मे पूर्ण कोई आदेश नहीं हो सकते। हमारी ये मांग है कि इन्हें फौरन वापस लिया जाए और मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर हरियाणा की बेटियों से माफी मांगे।
बता दें कि वन विभाग की इस भर्ती को लेकर बवाल मच गया है। खास बात यह है कि इस विवाद को लेकर सिर्फ विपक्षी दल ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर यूजर्स भी जमकर कमेंट कर रहे हैं। ये विवाद आम जनता के बीच खूब वायरल हो रहा है। इस बीच पूरे मामले में कांग्रेस की एंट्री हो गई और रणदीप सुरजेवाला ने इस आदेश को निर्लज्ज, अपमानजनक, संवेदनहीन व संस्कारहीन आदेश बता दिया। यानी कहा जा सकता है कि सरकार ने ये आदेश जारी करके सेल्फ गोल कर दिया है और सरकार बुरी तरह घिर गई है क्योंकि मामला महिलाओं से जुड़ा है। तो चलिए अब ये जान लीजिए कि सरकार ने क्या आदेश दिया है। दरअसल 7 जुलाई को हरियाणा सरकार ने फॉरेस्ट रेंजर और डिप्टी फॉरेस्ट रेंजर के पदों की भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया। इसमें फॉरेस्ट रेंजर और डिप्टी रेंजर के पदों के फिजिकल टेस्ट के लिए जो मापदंड तय किया गया है उसमें महिला आवेदकों के लिए भी चेस्ट की माप अनिवार्य है। हरियाणा कर्मचारी आयोग ने अपने भर्ती विज्ञापन में भी महिला उम्मीदवारों के चेस्ट की माप का जिक्र किया है। एचएससी के नोटिफिकेशन के मुताबिक फॉरेस्ट रेंजर पद के लिए महिला कैंडिडेट के एक्सपेंडेड चेस्ट की माप उनासी सेंटीमीटर और अनएक्सपेंडेड चेस्ट की माप चौहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए। वहीं डिप्टी रेंजर पद के लिए महिला अभ्यर्थी के अनएक्सपेंडेड चेस्ट की माप चौहत्तर और एक्सपेंडेड चेस्ट उनासी सेंटीमीटर होना चाहिए। जबकि यहां गौर करने वाली बात यह है कि हरियाणा पुलिस की भर्ती में भी महिला कांस्टेबल के पीएमटी में उनके चेस्ट की माप नहीं होती है।
ऐसे में विवाद तो होगा ही। लोग सवाल कर रहे हैं कि इस पद के लिए नए नियम की जरूरत आखिर क्यों पड़ गई, जबकि महिला कांस्टेबल की पीएमटी में तो ऐसा कोई नियम नहीं है। इस नोटिफिकेशन ने एक नई बहस छेड़ दी है और तो और हरियाणा की खट्टर सरकार सवालों में घिर गई है। अब क्योंकि ये मामला महिलाओं से जुड़ा है तो इस पर सियासत भी जमकर हो रही है। सुरजेवाला ने तो इस मामले में खट्टर सरकार से माफी मांगने की बात कही है। इससे पहले भी कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला था। आपको याद भी होगा, हरियाणा सीईटी पास चार गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाए जाने को लेकर भी बवाल मचा था। बाद में सरकार बैकफुट पर आ गई और उसने आठ गुना उम्मीदवार बुलाए जाने की घोषणा की। सरकार की घोषणा के बाद सुरजेवाला ने निशाना साधते हुए कहा था कि झुकती हैं सरकारें, झुकाने वाले चाहिए। लेकिन इस नए मामले ने तो सरकार की किरकिरी करवा दी है। कांग्रेस इसे तुगलकी और निर्लज्ज, अपमानजनक, संवेदनहीन, संस्कारहीन आदेश बता रही है। सिर्फ कांग्रेस ही नहीं, राज्य के युवा भी इसका खुलकर विरोध कर रहे हैं। अब देखना होगा कि सरकार अपना ये फैसला बदलती है या नहीं और अपने इस आदेश के लिए माफी मांगती है या नहीं। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।